जी अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कंफर्म करें आवाज़ से एंड स्क्रीन शेयर है सबसे।
Yes ma'am. वालेकुम अस्सलाम।
ओके अच्छा, इस तरह से है कि देखिए आज हमारा टॉपिक है कि जब हमने लिस्टिंग क्रिएट कर लेनी होती है ना, उसके बाद सेकंड स्टेप आ जाता है कि अब शिपमेंट क्रिएट करनी होती है, ठीक है। शिपमेंट में कौन कौन सी चीज़ें रिक्वायर होती हैं वो वो मैं डिटेल से आपसे डिस्कस करूँगी। Let's suppose कि आपकी कोई इन्वेंट्री, ये तो वैसे डमी अकाउंट है ना, let's suppose कि आपकी कोई इन्वेंट्री लाइव है तो आपकी लाइव इन्वेंट्री पे आपने शिपमेंट क्रिएट करनी है ना, तो आप क्या करेंगे, मैनेज ये इन्वेंट्री वाले टैब में आएंगे, मैनेज इन्वेंट्री पे क्लिक करेंगे। मैनेज इन्वेंट्री में आने के बाद आपने यहाँ से क्या करना है कि आपने ये जो है ना, यहाँ से आपकी जो लिस्टिंग है ना वो शो हो रही होगी, जो भी आपने जिसके लिए आपने जो है ना वो अपनी आ, ये शिपमेंट वो करनी है, लाइक आपने शिपमेंट क्रिएट करनी है, तो जो आपने लिस्टिंग क्रिएट की होगी ना उसके रिगार्डिंग ही आपने शिपमेंट क्रिएट करनी है। अच्छा, शिपमेंट में जो इम्पोर्टेंट रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन है ना वो कौन कौन सी है वो हम देख लेते हैं। Let's suppose कि आपने क्या करना है कि शिपमेंट में आपने जो इन्फॉर्मेशन इंकोड करनी है वो जस्ट ये अमेज़न आपसे रिक्वायर करेगा और आपने ये इन्फॉर्मेशन इंकोड कर देनी है। Let's suppose कि अमेज़न आपसे पहले ये पूछेगा कि यानी कि send replenish inventory. First of all आपसे एड्रेस पूछा जाएगा कि सप्लायर जो है ना, put ship from address and this address is given by your supplier. Definitely supplier जो चीज़ें हमने मंगवानी होती है ना, सोर्स करवानी होती है, वो चाइना से करवानी है और चाइना में बेस्ड सप्लायर का एड्रेस हमने प्रोवाइड करना है कि वो कहाँ से बिलोंग करता है, ठीक है। You need to take this detail from your supplier and send screenshot of this area to your supplier and take information and place all information in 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 from address, ठीक है। अच्छा, एड्रेस में आपने वही इंफॉर्मेशन इंकोड करनी है जो सप्लायर आप, आपको प्रोवाइड करेगा कि वो कहाँ से बिलोंग करता है, ठीक है। नाउ चूज इंडिविजुअल और केस पैक। इस, इसको ना मैं एक्सप्लेन्ड वे से आपको बताती हूँ कि इंडिविजुअल और केस पैक में क्या डिफ्रेंसिएशन है। Let's suppose कि individual packs are the single product of varying quantities and condition, ठीक है। अब इंडिविजुअल पैक्स it's mean के अब यहाँ से एग्जांपल इंकोड करती हूँ कि let's suppose कि ये इंडिविजुअल प्रोडक्ट्स हैं। इंडिविजुअल प्रोडक्ट्स में ये होता है कि let's suppose के individual item with different S K U, ठीक है, इन डिफरेंट कंडीशन प्रोडक्ट जो है ना डिफरेंट एस के यू के साथ डिफरेंट कंडीशन में केस पैक में प्रोडक्ट्स पड़ी होंगी, ठीक है, तो उनको हम कहते हैं जी इंडिविजुअल प्रोडक्ट्स है। केस पैक प्रोडक्ट्स कौन सी होती हैं? Let's suppose के if shipment consist of case previous packaged by manufacturer and contain the identical item with matching SKU। अच्छा, इसमें ये होता है कि जो भी प्रोडक्ट्स पड़ी होंगी ना उनके एस के यू सेम मैच कर रहे होंगे एक दूसरे से, ठीक है। एक यहाँ पे मैं आपको टिप भी प्रोवाइड करती हूँ, जब भी आपने ये आपने इन्वेंट्री सोर्स करवानी है, शिपमेंट आपने करवानी है, तो शिपमेंट में आपने सप्लायर को गाइड करना है कि आप जो हमारी प्रोडक्ट लेट्स सपोज कि आपने दो केस कॉटन जो है ना वो पिक करवाए हैं, दो केस कॉटन आपने बुक करवाए हैं, और आप यानी कि आपने क्या कहना है कि सप्लायर को आपने कहना है कि लेट्स सपोज फॉर एग्जांपल आप 300 पीस शिप करवा रहे हैं ना, आपने उनको कहना है कि 150 एक केस कॉटन में आए और 150 ही एक केस कॉटन में आए, ठीक है। ये ना हो कि 200 एक में कर दे और 100 एक में कर दे, इस तरह से अमेज़न बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करेगा, ठीक है। Next onward case pack individual individual में से आपने केस पैक को क्लिक करना है और क्लिक ऑन कंटिन्यू। देन आपने नाउ सेट क्वांटिटी, क्वांटिटी आपने सेलेक्ट करनी है। क्वांटिटी ऑलरेडी मैंने आपको गाइड कर दिया कि लेट्स सपोज कि केस पैक यूनिट जितने भी आपने करवाए होंगे, दो हैं तीन हैं, उनमें जो नंबर ऑफ ये यूनिट पर केस कॉटन आने हैं ना, यूनिट जितने भी आपकी प्रोडक्ट के आने हैं वो आपने इक्वलाइज रखने हैं, डजेंट मैटर के केस यूनिट कितने हैं, ठीक है। Now Amazon ask you who prepare. अब डेफिनेटली अमेज़न आपसे कंफर्म करेगा कि प्रिपेयर कौन कर रहा है। If no preparation required simply select no preparation needed, and if preparation needed then send guideline to your supply that prep according to this, ठीक है। अब यहाँ पे आपकी प्रिपरेशन कौन कर रहा होता है, सप्लायर कर रहा होता है, ठीक है। आपने सप्लायर को भेज देनी है इन्फॉर्मेशन कि सप्लायर ही एज अ मर्चेंट आपने सेलेक्ट करना है, क्योंकि सप्लायर आपका आपकी जो है ना वो प्रोडक्ट को प्रिपेयर कर रहा है। Select prep guidance, choose category of product, click on no prep needed and then continue. Now Amazon ask you who label. अच्छा, जो आपकी प्रोडक्ट पे लेबलिंग लगनी होती है ना, वो आपने डाउनलोड शिपमेंट के दौरान ही करनी है। उन पीडीएफ फाइल को आपने ना सप्लायर को भेज देना, सप्लायर ने उन्हीं पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करके और उनके प्रिंट लेके आपकी प्रोडक्ट का आइटम पे लगा देने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपने मर्चेंट और अमेज़न, अमेज़न तो नहीं कह रहा ना, मर्चेंट का आ रहा है, और मर्चेंट में कौन का आ रहा है, सप्लायर, हमारा सप्लायर का आ रहा है। तो इट्स मीन कि हमने सप्लायर मर्चेंट सेलेक्ट करना है। नेक्स्ट आपने अपनी शिपमेंट को रिव्यू करना है, कंप्लीट आपने product name, amount, date and click on approve and continue. So उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आपको आएगा कि आप इसमें चेंजिंग कर सकते हैं। अगर यहाँ पे आपने चेंजिंग करनी होगी तो आप यानी कि कर सकते हैं, अदर देन डैट जो है बाद में फिर चेंजिंग नहीं कर पाएंगे। मज़ीद ये इन्फॉर्मेशन आपसे इंकोड करेगा कि अमेज़न रिक्वायर करेगा। आपने क्या करना है, आ, ये आपने सप्लायर का जो है ना Now work on shipment from here copy the save to address and give it to supplier ठीक है? अब आपने क्या करना है कि पहले तो सप्लायर का एड्रेस लेके तो अमेज़न को प्रोवाइड किया है ना। अब यहाँ पे सप्लायर का तो एड्रेस प्रोवाइड कर दिया अमेज़न को। अब अमेज़न का एड्रेस जो है ना अमेज़न का वेयर हाउस कहाँ पे बिलोंग कर रहा है, वो आपने सप्लायर को प्रोवाइड करना है कि सप्लायर अपनी इन्वेंट्री उसी एड्रेस पे भेजे, ठीक है? Then scroll down and Amazon ask about following details ये थोड़ी बहुत डिटेल अमेज़न रिक्वायर करेगा आपसे कि आपकी जो शिपमेंट है वो एस पी डी है या एल टी डी है। अब इसमें क्लियर कट डिफ्रेंसिएशन ये है कि लेट्स सपोज कि हमने प्राइवेट लेबल की जो प्रोडक्ट लॉन्च करनी होती है ना, वो हमने जितनी थोड़ी इन्वेंट्री हो स्मॉल लाइट इन वेट हो, उसी प्रोडक्ट को हम रेफ़र करते हैं। सो that's why हमारी प्रोडक्ट जो है ना एसपीडी में जाती है। लेकिन स्मॉल लेस देन ट्रैक लोड से मुराद ये कि आपकी प्रोडक्ट अगर बहुत हैवी वेट में है तो हैवी वेट में तो हम करते नहीं हैं तो इसलिए एसपीडी को ही हम सेलेक्ट करते हैं। What is your shipping carrier Amazon है शिपिंग कैरियर या फिर अदर कैरियर में यूपीसी हमेशा हमने बाय करके लगाने होते हैं अपनी प्रोडक्ट पे। सो रेकमेंड ये होता है कि यूपीसी को ही अदर कैरियर में यूपीसी को सिलेक्ट करें। नेक्स्ट शिपमेंट शिपमेंट पैकेजिंग में आ जाती है वन बॉक्स मल्टीपल बॉक्स या एवरीथिंग इन वन बॉक्स ठीक है? अब यहाँ पे देखें वन बॉक्स तो हम करते नहीं हैं। एवरीथिंग इन वन बॉक्स भी नहीं करते और मल्टीपल बॉक्स हम करते हैं। मिसाल के तौर पर दो बॉक्स सेलेक्ट करवा लिए, उनमें इक्वलाइज क्वांटिटी रख ली या थ्री बॉक्स तो ये हमारी अपनी मर्जी होती है, लेकिन लेकिन हमने मल्टीपल बॉक्स के थ्रू चलना होता है। Put your detail quantity box की क्वांटिटी क्या है वेट क्या है डायमेंशन क्या है बॉक्स का, ये कंफर्मेशन करके हमने कंफर्म कर देना है। Ask supplier when ship inventory to Amazon and insert shipping date ठीक है? अब हम हमें सप्लायर ही बताएगा ना कि वो किस दिन शिपमेंट शिपमेंट करवाएगा तो वो शिपिंग डेट हमने सप्लायर से पूछ के वो कंफर्म करके पुट कर देनी है। Now print अब हमने जो प्रिंट वो पीछे लेबल डाउनलोड किए थे ना, वो हमने किए थे आइटम के लिए। अब यहाँ पे वो कहेगा कि बॉक्स के लिए भी प्रिंट लेबल करें। हमने फिर क्या करना है, बॉक्स के लिए प्रिंट लेबल करके उन्हीं पीडीएफ को दोबारा सप्लायर को भेज देना है। सप्लायर ने उन्हीं जो लेबल्स है वो हमारे बॉक्स पे भी लगा देने, ठीक है। नेक्स्ट हमारा click on complete shipment and shipment have been successfully created. So ये जस्ट इंफॉर्मेशन है जो हमने इंकोड करनी है। और ये शिपमेंट कौन क्रिएट, किस वे से हम क्रिएट करते हैं, जो भी इंफॉर्मेशन रिक्वायर है वो हम अपने सप्लायर से पूछते हैं और उसके अकॉर्डिंग हम शिपमेंट क्रिएट करते हैं। ठीक हो गया, यहाँ तक किसी का भी कन्फ्लिक्ट है तो वो आप पूछिए। नेक्स्ट हम वो होलसेल के टॉपिक पे जाते हैं। <clears throat> चलें जी, हाँ, कोई क्वेश्चन नहीं है इसके रिकॉर्डिंग।
नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं private label and wholesale model, और इसमें क्या डिफ्रेंसिएशन है ये हम देखेंगे, और साथ ये कंफर्म करें आवाज़ सबको क्लियर है।
यस मैम, क्लियर है बात।
मैम।
ओके, अच्छा इसमें ये है कि लेट्स सपोज हमने देखना है प्राइवेट लेबल और होलसेल में क्या डिफ्रेंसिएशन है और होलसेल का मॉडल बेसिकली किस तरह से हम लेके चलते हैं, और प्राइवेट लेबल और होलसेल में no doubt clear cut differentiation है, वो इस इन स्लाइड से आपको वाज़ेह हो जाएगा।
मैम मैम एक क्वेश्चन था। आवाज़ आ रही है?
आवाज़ बहुत स्लो आ रही है। समाविया बात कर रही हैं?
आयशा।
आयशा, आयशा जी, आयशा क्या क्वेश्चन है?
मिस मुझे ये पूछना था, ये जो अभी इंडियन सेलर अकाउंट आया था तो ये क्यों बनाते हैं?
जी जी,
इंडियन सेलर अकाउंट क्यों बनाते हैं?
नहीं नहीं, ये डमी अकाउंट है, इंडियन तो डमी अकाउंट है। इसका वैसे लिंक भी मैं प्रोवाइड कर दूंगी, आप भी कर सकते हैं इसको, जस्ट प्रैक्टिस के लिए ये होता है। अदर देन डैट जो है ना वो हमारा यूएस या यूके के अकाउंट पे हमने वर्किंग करनी होती है, तो जब आप, आपको अकाउंट मिलेगा ना तो वो यूके या यूएसए का ही मिलेगा। राइट नाउ जो है ना मेरे पास यानी कि वो कोड उनके पास जाना था, फिर मैंने लॉगिन करने थे अपने अकाउंट, सो डैट्स वाई जो है ना हम क्लाइंट्स के अकाउंट्स पे जो है ना वो हम वर्किंग नहीं करवाते, तो वो हमें रेकमेंड भी नहीं होता। डेफिनेटली हमने आर एन डी एग्रीमेंट्स किए होते हैं, तो इस वजह से जो है ना इस पे ही जो है हमारी जो प्रैक्टिस होती है, इवन दो पीपीसी की, और आप हर किस्म की प्रैक्टिस डमी अकाउंट पे कर सकते हैं। तो ये मैं लिंक भी आपको प्रोवाइड कर दूंगी, ये डमी अकाउंट आप क्रिएट कर लीजिएगा।
मैम
मैम, इस पर लिसनिंग की प्रैक्टिस कर सकते हैं या अकाउंट बना?
लिस्टिंग की भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। एक सेकेंड मैं आपको ना स्क्रीन शेयर करके ना फिर गाइड करती हूँ। स्क्रीन शेयर है सबसे?
Yes ma'am.
अच्छा, इस तरह से ये देखिए, इसमें हम हर तरह की प्रैक्टिस कर सकते हैं। एडवर्टाइजिंग मैनेजमेंट, एडवर्टाइजिंग में जाके कंपेन मैनेजर से हम पीपीसी की प्रैक्टिस कर सकते हैं। इवन दो कि लेट्स सपोज कि हमने यहाँ से शिपमेंट और कैटलॉग में ऐड प्रोडक्ट पे जाके तो हम जो है ना वो प्रोडक्ट्स को देख सकते हैं। जो लिस्टिंग क्रिएट करनी होती है ना उसकी प्रैक्टिस हम इजीली कर सकते हैं। लेट्स सपोज कि हम ऐड प्रोडक्ट में आए, ये पेज आया, next I am adding a product not sold on Amazon, यहाँ पे क्लिक किया।
ठीक है, अब यहाँ पे आपने ना अपनी कैटेगरी कोई भी सिलेक्ट कर लेनी है। Let's suppose कि मैं कैटेगरी सिलेक्ट करूँगी, होम एंड किचन कर लेते हैं। नेक्स्ट वो बता देगा कोई भी जो भी आपकी प्रोडक्ट की कैटेगरी होगी ना वो आप सिलेक्ट करेंगे। और इसके बाद आपने करना क्या है कि यहाँ से आप अपनी कैटेगरी सिलेक्ट करेंगे कि आपकी प्रोडक्ट किस किसके रिगार्डिंग है, ठीक है। Let's suppose कि गार्लिक प्रेस जो है ना या किचन टूल से रिगार्डिंग है, ठीक है, आपने उसको सिलेक्ट कर लिया। जो भी जो भी आपकी फर्दर सब कैटेगरी होगी ना उसको आपने सिलेक्ट कर लेना है। अब आपने करना क्या है कि let's suppose यहाँ पे आपने ना प्रोडक्ट की आईडी देनी है जो कि आपकी एसन होगा। उसके बाद आपने करना क्या है कि let's suppose product item name देना है, ठीक है। वेरिएशन होगी तो आपने येस करना है, अदर देन नो। उसके बाद यहाँ पे ब्रांड का नेम देना है, मैन्युफैक्चरर, ठीक है, ब्रांड का नेम ही आएगा। कलर आपने यहाँ पे, साइज़, ठीक है, ये जो भी इंफॉर्मेशन है ना ये आपने अपनी प्रोडक्ट से रिलेटेड जो है ना दे देनी है। और अगर कहीं भी कन्फ्लिक्ट्स हो तो आप सप्लायर से भी पूछ सकते हैं, ठीक है। मटेरियल टाइप कौन सा है, ठीक है, नंबर ऑफ पीस कितने हैं, आइटम टाइप नेम क्या है, ठीक है, यहाँ पे ब्रांड का नेम ही आएगा। उसके बाद नेक्स्ट मैन्युफैक्चरर कॉन्टैक्ट और प्रोडक्ट डायमेंशन, ये आपने ऐड नहीं करना। प्रोडक्ट डायमेंशन यहाँ पे डायमेंशन वगैरह ऐड करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपने क्या करना है, यूनिट काउंट कितने हैं, यूनिट काउंट टाइप कितनी है। नेक्स्ट वेरिएशन में आ जाएंगे। वेरिएशन let's suppose कि अगर होगी आपकी साइज़ की वेरिएशन है या मटेरियल की है, कलर की है, जो भी है आपने उसको सिलेक्ट करके वो वेरिएशन ऐड कर देनी है। ऑफ़र में आप आएंगे, ऑफ़र में आप आके तो ये देखें एस के यू बताएंगे और आप प्राइस बताएंगे कितनी रखी है, क्वांटिटी कितनी है आपकी, ठीक है। नेक्स्ट आपने इमेज पे आ जाना है। इमेज आपको ना नाइन इमेज जो है ना वो अमेज़न अलॉट करता है कि आप इसको ऐड कर सकते हैं, ठीक है। सो आपने नाइन इमेज यहाँ पे एंटर कर देने हैं। मेन इमेज आपका बड़ा ही अट्रैक्टिव होना चाहिए, बहुत सबसे यूनिक इमेज होना चाहिए मेन इमेज, ठीक है। उसके बाद आपने फर्दर नेक्स्ट आपने क्या करना है, आ, आपने यहाँ पे मोर एट्रीब्यूट पे क्लिक किया, एक सेकेंड, वो मोर एट्रीब्यूट पे अगर आप क्लिक करेंगे ना तो वहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन और कीवर्ड्स जो आपने ऐड करने होते हैं सर्च टर्म्स, वो भी आपको बता देगा।
कोई सी भी सिलेक्ट कर लेते हैं। अच्छा, इसमें बताने का मकसद ये है कि जो लिस्टिंग मैंने क्रिएट करना बताई थी ना, वो आप इस तरह ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, लेट्स सपोज के मोर एट्रीब्यूट पे क्लिक किया और ये तमाम इंफॉर्मेशन इंकोड करते हुए इमेजेस तक जो है, नेक्स्ट डिस्क्रिप्शन में आप डिस्क्रिप्शन राइट करेंगे। यहाँ पे बुलेट पॉइंट्स हैं, ऐड प्रोडक्ट पे जाके ऐड मोर ऐड मोर करके तो आप यहाँ से बुलेट पॉइंट्स जो हैं, फाइव बुलेट पॉइंट्स रिकमेंड होते हैं, उनको ऐड कर देना। उसके बाद कीवर्ड्स में आप सर्च टर्म्स ऐड कर देंगे, ठीक है। और नेक्स्ट आपने जो भी है मोर डिटेल में जो भी थोड़ी बहुत और डिटेल जो रिक्वायर कर रहा होगा वो आपने एंटर कर देनी है। बताने का मकसद ये था कि आप हमने जो है ना लिस्टिंग इस तरह से क्रिएट करनी होती है। तो लेट्स सपोज कि आपने तमाम इंफॉर्मेशन इंकोड कर दी और आपने नेक्स्ट ये देखिए सेव एंड फिनिश पे क्लिक करना है, तो आपकी ये लिस्टिंग क्रिएट हो जाएगी। तो इस तरह से ये डमी अकाउंट का फ़ायदा ये होता है कि आप ना इस पर प्रैक्टिस ईजिली कर सकते हैं। तो इसका लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी, आपने इसका जो है ना वो लिंक से जो है ना वो स्टार्ट वो प्रैक्टिस स्टार्ट कर दीजिएगा। इवन दो पीपीसी की प्रैक्टिस भी इस पर जो है ना वेल वे से हो सकती है। नेक्स्ट देखिए जी, हम देखेंगे अब अमेज़न के दो मॉडल्स हैं। इस टाइम पे अमेज़न के दो मॉडल बहुत ज़्यादा इन है, लाइक एफ बी और एफ बी एम, ठीक है। और एक ड्रॉप शिपिंग भी मॉडल बहुत ज़्यादा इन है, लेकिन हम रेकमेंड नहीं करते एज एक्सपर्ट, बिकॉज उसमें ना आ, मसला ये है कि वो अमेज़ोन ना कभी भी अकाउंट सस्पेंशन के चांसेस होते हैं। सो रिस्क में डेफिनेटली हम नहीं जाना चाहते, सो डैट्स वाई जो है ना मैं उसको रिकमेंड नहीं करती। अच्छा, on Amazon there are two types of models, FBA fulfilment by Amazon warehouse and wholesale and FBA fulfilment by Amazon private label, ठीक है। लेट्स सपोज के एफबीए और एफबीएम मॉडल जो है ना, होलसेल और एफबीए, बेसिकली एफबीएम नहीं एफबीए मॉडल ही रेकमेंड किया जाता है, क्योंकि uh, मैंने इसको स्टार्टिंग पे ही एक्सप्लेन किया हुआ है कि हमने रिमोटली काम करना होता है। सो डैट्स वाई <clears throat> हम चाहते हैं कि हम एफबीए के तौर पर चलें ताकि हमारी हैज़ल जो है वो ख़त्म हो, हो सके और अमेज़ोन फिर कस्टमर को डीलिंग जो है ना वो अमेज़ोन पे हो जाती है, अमेज़ोन की रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है, अमेज़ोन ही करता है कस्टमर को डील। बाय बॉक्स जो है ना, सबसे पहले मैं थोड़ा सा बाय बॉक्स का बता दूं। ये जो ऐड टू कार्ट का बटन होता है ना, इसको हम बाय बॉक्स कहते हैं, ठीक है। अब लेट्स सपोज कि किसी भी बाय, ये किसका ना माइक ऑन है, किसका माइक ऑन है, माइक ऑफ कर लें, इस तरह डिस्टॉर्शन होगी, इसको स्मूथली चलने दें।
मैम ये होलसेल का बता रही हैं आप?
जो भी क्वेश्चन होंगे ना लास्ट में हम लेंगे।
Let's suppose कि हमने क्या करना है कि आ, ये बाय बॉक्स का मैं आपको गाइड कर रही थी कि buy box mean add to cart का बटन, ठीक है। अब let's suppose कि होलसेल की जो प्रोडक्ट होती है ना, वहाँ पे मी टू सेलर बैठे होते हैं। अब यहाँ पे आपको फाइव मी टू सेलर नज़र आ रहे होंगे, ठीक है। Let's suppose कि हमने करना क्या है कि ये देखें, इसको करीब से कर लेते हैं। फाइव मी टू सेलर बैठे हैं और ये ऐड टू कार्ट का बटन है, ठीक है। अब ये फाइव मी टू सेलर जो बैठे हैं ना, इस ब्रांड से अप्रूवल लेके बैठे हैं। तो होलसेल मॉडल में ये होता है कि हमने ब्रांड से ही अप्रूवल लेके ना उसी की लिस्टिंग के, के अंदर मी टू करके ना अपनी प्रोडक्ट को सेल आउट करना होता है। फिर वो जो बाय बॉक्स है ना वो डिवाइड हो जाता है फाइव सेलर में, ठीक है। अब फाइव सेलर में मेक श्योर करना होता है कि ब्रांड ना हो। जब हमने होलसेल की क्राइटेरिया पे यानी कि फुलफिल होती प्रोडक्ट फाइंड आउट करनी है ना, तो हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी ये होती है कि वो ब्रांड खुद सेल आउट ना कर रहा हो यहाँ पे और अमेज़ोन भी ना हो, ठीक है। जैसे हम वहाँ पे कहते हैं ना ब्रांड डोमिनेंसी ना हो और अमेज़ोन डोमिनेंसी ना हो, सेम लाइक that यहाँ पे भी हम कहते हैं। इसकी प्रोडक्ट को चेक करने का तरीका ये होता है कि let's suppose इसकी रेटिंग फोर से अबव होनी चाहिए, रिव्यूज़ फिफ्टी से अबव होने चाहिए, और इसकी प्राइस जो है रेकमेंड ये होती है कि आपकी आपको ना प्राइस होलसेल में फिफ्टीन से ऑनवर्ड ट्वेंटी फाइव तक जो है ना, या टेन से ऑनवर्ड ट्वेंटी फाइव तक ये प्राइस बहुत अच्छी होती है। उसके बाद नेक्स्ट ऑनवर्ड हमने मी टू सेलर चेक करने होते हैं और ये मी टू सेलर ट्वेंटी फाइव तक होने चाहिए, इससे ज़्यादा ना हो, वो फिर कंपटीशन हाई हो जाएगा। यहाँ पे अगर लिस्टिंग एक्टिव होती ना, लाइव होती, तो यहाँ पे कीपा का ग्राफ भी शो हो रहा होना था, वो मैं बाद में आपको बताती हूँ सैम्पल के तौर पर। <clears throat> पहले हम ये इसी को देख लेते हैं। <clears throat> अच्छा, ये देखिए ऐड टू कार्ट के बटन पे क्लिक किया और यानी कि जो भी बायर आएगा ना, जिसके पास बाय बॉक्स होगा ना, बाय बॉक्स को विन करने के मेथड्स होते हैं। तो जिसके पास भी बाय बॉक्स होगा ना, आ, और जिसके पास बाय बॉक्स होगा, ऐड टू कार्ट के बटन पे जब बायर क्लिक करेगा ना, तो जो भी सेल आएगी वो उसी पर्सन को, उसी सेलर को आएगी जिसके पास बाय बॉक्स होगा। सो बाय बॉक्स को ये तो सिर्फ एक से दो तरीके बताए हुए हैं, मेथड्स बताए हुए हैं बाय बॉक्स को कैसे विन करना है, बट इससे भी ज़्यादा होते हैं। Let's suppose कि इसकी रेटिंग और रिव्यूज़ अच्छे होने चाहिए, लिस्टिंग ये जो फाइव सेलर बैठे हैं इनके रेटिंग और रिव्यूज़ मैटर करेंगे, इनकी प्राइस मैटर करेगी, क्या प्राइस लगाई है। और यूजुअली कहा जाता है कि जिनकी कम प्राइस होती है बाय बॉक्स उनको मिल जाता है, लेकिन इसके बिहाइंड भी बहुत ज़्यादा फैक्टर्स होते हैं जिनकी जिनकी बेस पे फिर हम आ, ये विन करते हैं बाय बॉक्स को। अमेज़ॉन प्राइवेट लेबल अगर हम बात करें ना प्राइवेट लेबल में, तो अमेज़ॉन प्राइवेट लेबल का फ़ायदे और नुकसान साथ साथ हर चीज़ के होते हैं। So same like that advantages and disadvantages private label के हम पढ़ेंगे, देन हम होलसेल के पढ़ेंगे, ठीक है। uh, इसमें हम ये करते हैं कि बाय बॉक्स जो है ना, आ, हमें हम किसी के ये जो बाय ऐड टू कार्ट का बटन है ना, अगर प्राइवेट लेबल की ये प्रोडक्ट होती तो ये ब्रांड किसी को भी डेफिनेटली ये ब्रांड बाय बॉक्स का ऑनर खुद होता। यहाँ पे अगर let's suppose ये होलसेल की प्रोडक्ट है तो ब्रांड खुद ऑनर नहीं है इस बाय बॉक्स का, ये जो जितने मी टू करके बैठे हैं ये अब ऑनर है। इट्स मीन कि बाय बॉक्स जो है ना वो इसका ये एक एक ये फ़ायदा हो गया कि बाय बॉक्स खुद हमें मिल जाता है। फिर इसके बाद के ब्रांड नेम अपने ब्रांड नेम के साथ अपनी मर्ज़ी से हम थर्ड पार्टी से मैन्युफैक्चरर से अपनी प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करवाते हैं और अपने as a brand building sell out करते हैं, ठीक है। उसके बाद ये होता है कि let's suppose जो लोगो या लेबलिंग या पैकेजिंग करवानी है वो भी हम अपनी मर्ज़ी से करवाते हैं प्राइवेट लेबल में, ठीक है। अब यहाँ पे प्रॉफिट मार्जिन जो है ना वो एक्सट्रीमली लक्रेटिव, यानी कि बहुत ज़्यादा हाई इसका इसका ना प्रॉफिट मार्जिन होता है। नो डाउट इसमें ना स्टार्टिंग भी हमें वेट करना पड़ता है सिक्स से सेवन मंथ, यानी हमें वेट करना पड़ता है। और फिर जब हमारी लिस्टिंग जो है ना वो एक्टिव होती है, जब हमारी लिस्टिंग स्टेबल होती है तो फिर हमें कहीं जाके ना प्रॉफिट मार्जिन आता है। लेकिन जब प्रॉफिट मार्जिन आता है ना तो बहुत बहुत अच्छा आता है। प्राइवेट लेबल की ये जो है ना वो सबसे यूनिक फीचर है। अच्छा, इसमें ये है कि यानी कि हमें आ, इस, इसका ये होता है कि हमें वहाँ पे तो होलसेलर से राब्ता करना पड़ता है और समटाइम रिजेक्शंस भी होती हैं, लेकिन इसमें हमें किसी भी, हम क्या करते हैं सिंपल मैन्युफैक्चरर जो है ना सप्लायर बैठे हैं उनसे हम राब्ता करते हैं और उनसे हम जो ये जो है ना आ, लेते हैं। आ, और इसमें सप्लायर से हमने प्रोडक्ट्स यानी कि मंगवानी होती हैं और अपने as a brand building sell out करते हैं कि ये हमारी अपनी प्रोडक्ट है, उस पर अपना लोगो लगा के। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि लोग क्या करते हैं, एक से दो साल इसको ना लेके चलते हैं और फिर आगे जाके ना इसको सेल आउट करते हैं, अपना ब्रांड बिल्ड करके ना तो उसको सेल आउट करते हैं, तो अच्छा खासा जो है ना वो ट्रिपल वे से अर्न करते हैं लोग। ये प्राइवेट लेबल की ना इस तरह से इस टाइम पे चल रहा है कि लोग इसको पहले स्टेबल कर लेते हैं तो फिर बाद में इसी बिज़नेस को जो है ना सेल आउट कर देते हैं। डिसएडवांटेजेस ये हैं कि यानी कि यहाँ पे आपकी जो है ना इन्वेंट्री, ये आपकी पेमेंट बहुत ज़्यादा लगती है, लाइक आप इन्वेस्टमेंट इतनी ज़्यादा हैवी लगती है प्राइवेट लेबल में कि फिफ्टीन के डॉलर से नीचे तो काम बात ही नहीं, नहीं बनती ना प्राइवेट लेबल में। उसके बाद ये टाइम जो है ना ये डिपेंड करता है कि ये जो एसन आपने क्रिएट करना है या फिर प्रोडक्ट आपने let's suppose कि इनडायरेक्ट ये कह रहे हैं कि अपना स्टोर बिल्ड करते हैं या अपना ब्रांड बिल्ड करते हैं, टाइम टेकिंग ये प्रोसेस होता है, सिक्स से सेवन मंथ कहीं नहीं गए। उसके बाद है लीड टाइम, डेफिनेटली इसका मैन्युफैक्चरिंग लीड टाइम बहुत ज़्यादा होता है। Let's suppose आपने मैन्युफैक्चर करवानी है ना प्रोडक्ट, तो सप्लायर आपको बहुत ज़्यादा लीड टाइम दे देते हैं, इवन दो फोर्टी टू डेज़ एवरेज के हिसाब से वो चलते हैं। हमारी तो हमारा टारगेट ये होता है कि ट्वेंटी टू डेज़ के अंदर हमें प्रोडक्ट मिल जाए, लेकिन फोर्टी टू डेज़ ले जाते हैं वो।
नेक्स्ट ये है कि पॉजिटिव और रेटिंग एंड रिव्यूज़ पे फिर हमें बड़ा काम करना पड़ता है। ये जो रेटिंग एंड रिव्यूज़ है ना, ये इन एक्चुअल सोशल प्रूफ होता है बायर के लिए, तो हमें इस पर बड़ा काम करना पड़ता है। होलसेल के भी देख लेते हैं जी। आ, आपको जो है ना ये इसमें एसन क्रिएट नहीं करना होता, ऑलरेडी एग्जिस्टिंग एसन के साथ आपने मी टू करना होता है। इसके अलावा जी आप क्या करते हैं किसमें हमने सप्लायर से जस्ट या होलसेलर या डिस्ट्रीब्यूटर से अप्रूवल लेना होता है। समटाइम ब्रांड अप्रूवल नहीं दे रहा होता, फिर ब्रांड ने ना अपने होलसेलर या डिस्ट्रीब्यूटर रखे होते हैं, हमने उनसे अप्रूवल लेना होता है। और कम एम ओ क्यू के साथ, होलसेल की सबसे यूनिक फीचर है कि कम एम ओ क्यू के साथ हम इजीली जो है ना वो चल सकते हैं। Let's suppose के फिफ्टीन पीस मंगवा लिए, शिप कर लिए, या फिर आप ट्वेंटी फाइव पीस शिप कर लिए, तो कम एम ओ क्यू के साथ हम चलते हैं। फिर हमने देखना होता है ये प्रोडक्ट चलने वाली है कि नहीं। Let's suppose अगर वो चलने वाली हो तो फिर हम उसको नेक्स्ट भी सोर्सिंग करते हैं, नहीं तो फिर वहीं भी हम उतने ही पीस जो है वो करवा के ना सेल आउट हो जाए तो फिर नेक्स्ट हम किसी और प्रोडक्ट पे मूव ऑन करते हैं। और इसमें यह है कि प्राइवेट लेबल की निस्बत ना लीड टाइम बहुत शॉर्ट है। आप होलसेल में ना तीन से चार मंथ लगते हैं तो आप स्टेबिलिटी की तरफ आ जाते हैं। तो इसमें लीड टाइम जो है ना सबसे यूनिक फीचर है ये होलसेल की, इसीलिए ज़्यादा मेजोरिटी जो है ना स्टूडेंट्स होलसेल की तरफ आते हैं और बल्कि क्लाइंट्स वगैरह। और अगर एक्सपीरियंस बताऊँ तो होलसेल के क्लाइंट्स ज़रा जल्दी मिल जाते हैं as compare to private label. Private label के भी मिल जाते हैं, आपकी विजिबिलिटी पे डिपेंड करता है। अगर let's suppose कि अगर आप विजिबिलिटी बनाते हैं ना अपनी अच्छी सी, तो डेफिनेटली आपको क्लाइंट्स मिल जाते हैं। राइट now मेरे एक्सपीरियंस है मेरी अपने स्टूडेंट्स का, आ, ये जो बैच थ्री के स्टूडेंट्स हैं उनके एक्सपीरियंस में अगर थोड़ा सा शेयर करूँ तो उन्होंने ये कंफर्म करें आवाज़ सबसे क्लियर है।
Yes ma'am.
Yes ma'am, clear है।
Yes ma'am.
ओके अच्छा, उनका ये है कि आ, उन्होंने क्या किया है कि अपनी विजिबिलिटी बनाई है और माशाल्लाह से अभी वो टीम बिल्डिंग की तरफ जा रहे हैं। हसन हमदानी स्टूडेंट्स हैं, मे भी आप भी जानते हैं, उनके सक्सेस स्टोरी भी है पोर्टल पे। उनको आ, वो माशाल्लाह से अभी स्टार्टिंग पे उन्होंने क्या किया कि इंडिविजुअल वे से चल रहे थे और क्लाइंट्स ग्रैब करने के बाद अभी माशाल्लाह इतने क्लाइंट्स उनके पास आ रहे हैं कि वो टीम बिल्डिंग की तरफ जा रहे हैं। वो अपने फ्रेंड फेलो जो है अपने बैच फेलो हैं उनको लेके तो टीम बिल्डिंग बना रहे हैं। तो बताने का मकसद ये ये आपकी अपनी विजिबिलिटी होती है। कुछ स्टूडेंट्स को क्लाइंट ग्रैबिंग का बड़ा ही वो होता है, आ, मतलब वो एक्सपर्ट होते हैं। और ये आगे जाके मैं अपने स्टूडेंट्स को ये भी रेकमेंड कर रही होती हूँ कि आप टीम बिल्डिंग कर लें। Let's suppose कि कोई बीच में से एक स्टूडेंट प्रोडक्ट हंटिंग अच्छे तरीके से कर ले, अच्छा, टीम बिल्डिंग को ना हम लास्ट पे डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट डिसएडवांटेजेस जो है ना, आ, इसमें ये है कि आपने बाय बॉक्स जो है ना वो शेयर हो रहा होता है। वहाँ पे बाय बॉक्स जो है ना, अगर फाइव सेलर बैठे हैं तो फाइव सेलर में ये रोटेट करेगा, तो बाय बॉक्स के आप आनर नहीं होते तो उसमें भी ये है कि बाय बॉक्स रोटेट कर रहा होता है कि जो सेल आनी है वो डिवीजन के हिसाब से आनी है। उसके बाद है जी आपको you need to place a high volume order with establish brand manufacturer owner. यहाँ पे हमें ना अप्रूवल लेने के लिए पहले हमें होलसेल लाइसेंस लेना पड़ता है, जो भी ब्रांड है या डिस्ट्रीब्यूटर है उनसे रीसेलर सर्टिफिकेट लेना पड़ता है, फिर वो अमेज़ोन को दिखाना पड़ता है, तो इन रिटर्न अमेज़ोन जो है ना हमारी प्रोडक्ट एक्सेप्ट, हमारी जो है ना वो फिर लिस्टिंग को एक्सेप्ट करता है। तो ये चीज़ होती है, हमें होलसेल में ज़रा ना अप्रूवल के लिए मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन फिर एक दफ़ा अप्रूवल मिल जाए ना तो बाद में जो है ना इसमें ये है कि बस आपने चुप करके बैठ के खाना है, ये हिसाब है बस इसमें होलसेल में। तो ये होलसेल मॉडल इसीलिए जो है ना सबसे ज़्यादा प्रेफरेबल होता है। अच्छा, ये इसमें कोई भी क्वेश्चन है तो करें, देन हम नेक्स्ट मूव ऑन करें। किसी को भी कोई भी कन्फ्लिक्ट नहीं है।
मैम अ, मेरी आवाज़ आ रही है?
जी जी, आवाज़ आ रही है।
हेलो।
मैम जब तय ये जो अ, जैसे हम लोगों ने कोई भी प्रोडक्ट हंट की है तो उस प्रोडक्ट पे हम एज अ पीएल भी चल सकते हैं, होलसेल भी चल सकते हैं उसी प्रोडक्ट पे। मतलब अ, अ, हम होलसेल भी उसी प्रोडक्ट पे कर सकते हैं, ढूंढी तो हमने प्राइवेट लेबल के लिए थी।
नहीं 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 नहीं, आप उस पर सिर्फ प्राइवेट लेबल की कर सकते हैं। प्राइवेट लेबल की प्रोडक्ट और होलसेल की प्रोडक्ट में यही तो डिफ्रेंसिएशन बता रही हूँ ना कि होलसेल में मी टू वाले सेलर बैठे होंगे, वो प्रोडक्ट होगी होलसेल की, वो ब्रांड वो ये नहीं होगी। लेट्स सपोज आपने कोई प्रोडक्ट हंट की है ना आइसक्रीम स्कूप, तो वो तो आपने प्राइवेट लेबल की की है, प्राइवेट लेबल के क्राइटेरिया के रिगार्डिंग की है ना। लेकिन होलसेल
वो मैम तो फिर इसका मतलब है कि होलसेल की प्रोडक्ट अलहदा होती हैं और प्राइवेट लेबल की अलहदा होती हैं, जिन पे हम लोगों को बाय बॉक्स नजर आएगा वो वाली हम लोगों ने लेके चलनी है होलसेल के लिए।
एग्जैक्टली ऐसा ही है, ऐसा ही है, आपने बिल्कुल ठीक कहा, ऐसा ही है। क्योंकि होलसेल में एक सेकंड में आपको ना गाइड करती हूँ कि इसमें हमने करना क्या है। लेट्स सपोज के हमने ना होलसेल की प्रोडक्ट मैं आपको बताती हूँ। ये आपसे ना गूगल की स्क्रीन शेयर है सबसे।
Yes ma'am.
अच्छा, यहाँ पे एक मैं वैसे मेथड बताने लगी हूँ कि होलसेल की प्रोडक्ट फाइंड आउट करने का मेथड। और अब आपने करना क्या है, बेस्ट सेलर पे क्लिक किया, यहाँ से राइट साइड से ना कोई कैटेगरी सिलेक्ट कर लेनी है जो रिकमेंडेड होती है ना प्राइवेट लेबल के लिए, सेम वही होलसेल के लिए भी रिकमेंड होती हैं। होम एंड किचन सेलेक्ट कर लिया, let's suppose home and kitchen में भी हम आ जाएंगे। फर्दर किचन एंड डाइनिंग में आ जाते हैं, कोई सब कैटेगरी सिलेक्ट कर लेते हैं। अच्छा, इसमें हमने करना क्या है कि let's suppose के अच्छा, अब ये ना मैंने ये टूल है एक सेलर स्प्रिट डॉट कॉम, ये वाला, ये एरो नज़र आ रहा है ना यहाँ पे, seller spirit dot com extension. Class लग रहा है आज आपको ना बड़ा रोज़ा लग रहा है,
Yes ma'am.
Yes ma'am.
साथ साथ कोई नहीं मुझे रिस्पॉन्ड कर रहा, इवन दो एक्टिव होंगे तो मुझे पता चलेगा ना। अच्छा, ये है कि seller spirit dot com extension है, इसको आपने डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। अब आपने करना क्या है कि इसको ना डाउनलोड करके, तो इसका फ़ायदा ये होता है कि हमें ना लिस्टिंग ये जब हम किसी भी कैटेगरी में जाते हैं ना, ये प्रोडक्ट की तमाम इन्फॉर्मेशन नीचे हमें दे देता है। अभी ये लोड हो रहा है, आ, मैं आपको बता देती हूँ साथ ही। हमें ना ये इन्फॉर्मेशन तमाम, ये देखें, ये ये वाली इन्फॉर्मेशन है, ये हमें तमाम इन्फॉर्मेशन यहाँ पे बता देता है। इसकी इस, इस प्रोडक्ट का वेट क्या है, डायमेंशन क्या है, हाइट क्या है, साइज़ क्या है, एसन क्या है जी, ब्रांड का नेम क्या है, उसके बाद सेलर सेलर्स जो है वो क्या है। सबसे मेन चीज़ जो हमें चाहिए वो ये है जी, सेलर बता देता है यहाँ पे सेलर कितने हैं। Let's suppose कि यहाँ पे एक सेलर आपको नज़र आ रहा है ना, यहाँ पे फाइव सेलर है और यहाँ पे ट्वेंटी थर्टी समथिंग सेलर है, ठीक है। अब बताने का मकसद ये है कि देखें ये एक सेलर, it's mean कि अगर एक से तीन तक सेलर होंगे ना तो वो होगी प्राइवेट लेबल की प्रोडक्ट, ठीक है। और अगर चार से ऑनवर्ड, फोर से ऑनवर्ड ट्वेंटी फाइव तक, हमने फोर से ऑनवर्ड ट्वेंटी फाइव तक सेलर होंगे ना तो उस प्रोडक्ट को ओपन कर लेना है। ट्वेंटी फाइव से ज़्यादा सेलर, ये देखिए थर्टी वन सेलर है तो फिर इस, इसको हम ओपन नहीं करेंगे, ठीक है। नो डाउट ये होलसेल की प्रोडक्ट है, लेकिन क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग नहीं है ना। क्राइटेरिया कहता है होलसेल का कि ट्वेंटी फाइव तक सेलर हों तो उसको उस, उस प्रोडक्ट में हम जा सकते हैं। अब आपने गौर से सुनना है, मैं क्या क्या रही हूँ। Let's suppose कि देखिएगा इस ये होलसेल की प्रोडक्ट है ना, इसको राइट साइड पे ओपन किया, अब फाइव सेलर इसमें शो हो रहे थे, ठीक है। अब हमने करना क्या है यहाँ पे कि देखिए इसमें ना क्राइटेरिया को मीट करना है। Let's suppose कि जी रेटिंग देख लेते हैं तो इसकी 4.4 बहुत अच्छी है, लेकिन रिव्यूज़ इसके बहुत कम है, नाइन रेटिंग नाइन रिव्यूज़ आ रहे हैं इसके सिर्फ। इट्स मीन कि हम होलसेल में कहा जाता है कि 50 रिव्यूज़ होने चाहिए, ठीक है। क्राइटेरिया कहता है जी 50 रिव्यूज़ होने चाहिए। इसके बाद ये देखिए 28 इसकी प्रोडक्ट की प्राइस जा रही है, तो हमने होलसेल में रिकमेंड ये होता है कि हम एवरेज एवरेज वैसे 15 तक आ जाता है, लेकिन प्राइस जो है ना होलसेल में हम ट्वेल्व से एवरेज या 15 से ट्वेंटी फाइव तक की प्राइस होगी ना प्रोडक्ट की, तो उसमें हम जा सकते हैं।
अगर ट्वेंटी फाइव से अबव वाली प्रोडक्ट में जाएंगे तो वहाँ पे हमारी इन्वेंट्री अच्छी खासी लगेगी। होलसेल में हमने कम इन्वेस्टमेंट के साथ चलना होता है, सो इसलिए हमने ट्वेंटी फाइव वाली प्रोडक्ट जो है ना वो रिकमेंड होती है। उसके बाद आपने करना क्या है कि let's suppose नीचे आपने आना है और यहाँ पे ये देखें, यहाँ पे ये देखें फाइव सेलर है ना, फाइव सेलर्स है, ठीक है। अब ये देखें जी, इसको लॉग इन कर लेते हैं पहले। कीपा टूल ना होलसेल के लिए यूज़ होता है, ये वाला कीपा टूल जो है ना, और इसका ये हिसाब होता है कि ये देखिए ये कीपा टूल है, ये ज़रा प्राइवेट लेबल के जो वो है ना कीपा टूल, I think कि वन थाउजेंड तक आ जाता है, कुछ डिपेंड करता है हर एक टूल प्रोवाइडर की सर्विस पे। अच्छा ये देखिए जी, यहाँ पे हमने करना क्या होता है कि ये देखिए यहाँ पे हमने इसको ना देखना होता है यहाँ से इसकी सेल रैंक क्या है, इसकी let's suppose कि ये ये जो है ना ग्रीन सी लाइन, ये हमें सेल रैंक बता रही होती है। उसके बाद इसका ये अमेज़ोन बता रहा होता है, अमेज़ोन है इस प्रोडक्ट में नहीं, अगर अमेज़ोन।